आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ पैटन बनाते हैं और इन चारों में से एक ऐसा है जिसमें वो पैटन नहीं है या अलग पैटन है वो हमें पता करना है तो पहला अक्षर देखते हैं पहला अक्षर में क्या है? A है, C है, D है और F है तो यानि यहाँ पे क्या है? B गाइब है, C, D और यहाँ पे क्या कर दिये हैं इन्होंने E गायब कर दिया है इस परकार यहां कोई पैटन बना हुआ है अब अगर दूसरे शब्द की बात करें उसमें क्या है T, U, O, P यानि T, U, O, P इसमें क्या है दो दो अक्षरों के जोड़े दिये गए हैं जो की लगाता रहते हैं जैसे S के बाद T आया ट के बाद U आता है तो यह लगाता रहोगे M, N, O और P लगाता रहते हैं तो इस पर रिकार का पैटन बना हुआ है अब अगर H, I, V, W के बाद करते हैं तो यहां पर H के बाद I आता है तो यह अलग जोड़ा बन गया V के बाद के बाद के बाद W आता है तो यह अलग जोड़ा बन गया इन दोनों में पैटन है U, V, W ठीक है अब अंतीम शब्द देख लेते हैं, इसमें क्या है, F के बाद G आता है, तो ये एक जोड़ा बन गया, K के बाद L आता है, तो ये बन गया, यानि दूसरे, तीसरे और चोथे शब्द में क्या सेम पेटर्न है, जरकि पहले में अलग पेटर्न बना हुआ है, तो हमारा यहां विशेम अक्षर क्या हो गया, A, C, B, F या हमारा विशेम अक्षर है, दन्यवाद.